धर्मशाला में खेले जा रहे पांचवें टेस्ट मैच में जब इंग्लिश टीम मैच हारने लगी है तब वो तू तू मैं मैं पर उतर आई है। जब उन्हें पता चल चुका है कि अब वो मुकाबला नहीं जीत सकते हैं तो अब लड़ाई पर उतर आए हैं। पहले कल यानी कि दूसरे दिन के खेल में सरफराज खान और Mark Wood के बीच बहस हुई तो सरफराज खान ने लगातार छक्का और चौका मारा Mark Wood को, पर आज शुभमन गिल और जॉनी बेयरस्टो के बीच तू तू मैं मैं देखने को मिली। दरअसल क्या हुआ था पूरा वाक्य हम आपको बताते हैं। दरअसल इंग्लैंड टीम के तीन विकेट गिर चुके थे और जॉनी बेयरस्टो क्रीज पर पहुंचे थे और उन्होंने दो तीन छक्के मार दिए थे रविचंद्रन अश्विन को और उसके बाद वो थोड़ा सा अपनी अकड़ में आ गए थे। उसके बाद स्टंप माइक में रिकॉर्ड हुआ कि वो शुभमन गिल से कहते हैं कि कल तुम जेम्स एंडरसन से क्या कह रहे थे कि वो थोड़ा सा टायर्ड फील कर रहे हैं, थकान महसूस हो रही है, उसके बाद उन्होंने आपको बोल्ड कर दिया, तो कैसा लगा आपको? तो इस तरह जेम्स एंडरसन की बात को लेकर जॉनी बेयरस्टो ने शुभमन गिल को पोक किया। शुभमन गिल भी कहां शांत रहने वाले थे, उन्होंने भी इस बात का जवाब दिया। उन्होंने कहा तो क्या हुआ, मैंने अपना हंड्रेड कंप्लीट कर लिया था यानी शतक बना लिया था, उसके बाद मैं आउट हुआ, आपने अभी तक इस श्रृंखला में क्या किया है? इसके बाद जॉनी बेयरस्टो का कोई जवाब नहीं था, पर लेग स्लिप में खड़े सरफराज खान ने इस बात का पूरा मजा लिया। सरफराज खान कहते हैं कि थोड़े से रन क्या बना लिए इस खिलाड़ी ने, ये तो उछलने लगा है, मतलब थोड़ा दो तीन छक्के क्या मार दिए, कुछ ज्यादा ही उछल रहा है। मतलब सरफराज खान ने फुल एंटरटेनमेंट लिया वहां पर। पर इंग्लिश टीम जब जीत नहीं रही है तो अब लगभग लड़ाई पर उतर आए हैं, मुकाबला हारने की कगार पर हैं, छह विकेट गिर चुके हैं और हां अगली ही गेंद पे जॉनी बेयरस्टो को कुलदीप यादव ने एलबीडब्ल्यू भी कर दिया। मतलब ये जो थोड़ा सा गुस्सा था, लड़ाई करने पे उतारू हुए थे, तीन छक्के मारने के बाद जो अकड़ आई थी वो भी शांत हो गई जॉनी बेयरस्टो की। ये पूरी श्रृंखला जॉनी बेयरस्टो की खराब रही है, एक भी अर्धशतक नहीं आया है। दो तीन चार छक्के आठ छक्के मार लेते थे तो थोड़ा सा जोश में आ जाते थे, पर भूल जाते थे कि भारतीय गेंदबाज उनसे कहीं आगे हैं और कहीं बेहतर हैं। आपकी क्या राय इस खबर को लेके, क्या इंग्लैंड टीम को ये सब करना चाहिए या नहीं, हमें कमेंट करके बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।